Hello students, this is Tanusri. So today we will start another part of exercise 48. So let's start. Question number 4. Use protractor to draw the angles of the following measures and bisect each of the angles. तो देखो प्रोट्रैक्टर यूज़ करके हमें ये जो एंगल्स दिया हुआ है इसे ड्रॉ करना है फर्स्ट, फिर बाइसेक्ट करना है, ठीक है। तो फर्स्ट क्या है 60 डिग्री। तो देखो प्रोट्रैक्टर की मदद से हमें करना है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे एक बेस लाइन ये होता है, ठीक है। और देखो ये दो स्केल होता है, एक इनर स्केल, ठीक है, ये इनर स्केल और एक आउटर स्केल, ठीक है। अभी देखो इनर स्केल में देखो यहाँ से शुरू होता है zero degree, ten degree, twenty degree, thirty degree, forty degree, fifty degree, ऐसे चलेगा वन एटी डिग्री तक, ठीक है। और देखो आउटर स्केल इस साइड से होता है शुरू, zero degree, ten degree, twenty degree, thirty degree, forty degree, fifty degree, sixty करके वन एटी डिग्री तक, ठीक है। तो अभी हम फर्स्ट क्या करेंगे, हम फर्स्ट स्केल की मदद से फर्स्ट एक लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट हम ड्रॉ करेंगे एक लाइन, ठीक है। अभी हम नाम दे देते हैं ए बी, ठीक है। अभी हम प्रोट्रैक्टर की मदद से हम 60 डिग्री ड्रॉ करेंगे। तो कैसे ड्रॉ करेंगे, देखो ऐसे, देखो इसका जो सेंटर है और इसका जो ये जो स्टार्टिंग पॉइंट है यहाँ पे हम टच करेंगे, ठीक है। ऐसे हम टच करेंगे। अभी देखो zero degree, ten degree, twenty, thirty, forty, fifty, sixty degree. तो यहाँ पे एक पॉइंट यहाँ पे दे देंगे ऐसे, ठीक है। अभी हम ज्वाइन करेंगे, ठीक है। तो ये 60 डिग्री हो गया है। अभी हमें क्या करना है, यहाँ पे नाम दे सकते हैं सी, ठीक है। अभी इसे बाइसेक्ट करना है, ठीक है। तो बाइसेक्ट हम कैसे करेंगे, कंपास की मदद से हम करेंगे। तो देखो फर्स्ट ऐसे एक कन्वीनियंट हम रेडियस ले लेंगे, ठीक है। कोई भी रेडियस ऐसे ले लेंगे, फिर यहाँ पे एक आर्क ड्रॉ करेंगे, तो ऐसे आर्क ड्रॉ करेंगे, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखो ये दो पॉइंट हो गया है, है ना। तो इससे अभी इसको सेंटर बना के हम यहाँ पे, यहाँ पे फर्स्ट तो ऐसे ड्रॉ करेंगे आर्क, ठीक है। अभी इसको हम चेंज कर सकते हैं, वो जो रेडियस लिए हैं हम, ठीक है, वो हम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। चेंज करके यहाँ पे एक और एक आर्क यहाँ पे ड्रॉ करना है छोटा, ठीक है। और ये जो रेडियस हम लिए हैं इस पॉइंट से हम जो ड्रॉ कर रहे हैं ये सेम ही रहना चाहिए, ठीक है। जब इस पॉइंट से हम फिर से ड्रॉ करेंगे तो वो रेडियस सेम होना चाहिए, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। फिर हम ये आर्क ऐसे काटेंगे, ठीक है। अभी देखो हम ज्वाइन करेंगे, ठीक है, इस पॉइंट से ये एक्सटेंड भी कर सकते हैं ऐसे, ठीक है। तो इसको हम नाम दे देते हैं डी ई और यहाँ पे एफ, ठीक है। तो ये हो गया है angle B A C 60 degree और हम बाइसेक्ट कर रहे हैं एंगल बी ए सी को, ठीक है, ऐसे। नेक्स्ट 90 डिग्री हम ड्रॉ करेंगे। तो फर्स्ट हम ऐसे लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अभी हम प्रोट्रैक्टर से 90 डिग्री ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो ऐसे हम सेंटर के साथ इस लाइन को टच करेंगे, ऐसे सेंटर के साथ स्टार्टिंग पॉइंट जो है वो, ठीक है, ऐसे हम मिलाएंगे। अभी देखो 90 डिग्री, तो 90 डिग्री ये है, ठीक है। अभी हम ज्वाइन करेंगे। अभी हम क्या करेंगे, अभी हम बाइसेक्ट करेंगे, ठीक है। ये 90 डिग्री है तो हम नाम दे सकते हैं ए बी सी, ठीक है। अभी हम एक कन्वीनियंट रेडियस का आर्क ले लेंगे, ठीक है। तो ऐसे, ठीक है, कोई भी रेडियस लेके ऐसे हम आर्क ड्रॉ करेंगे।
ठीक है। अभी यहाँ पे हम सेंटर करके यहाँ पे एक रेडियस ले लेंगे, ठीक है, ज़्यादा नहीं, इससे हाफ, ठीक है। तो इतना रेडियस ले लेंगे। अभी यहाँ पे एक छोटा आर्क हम ऐसे ड्रॉ करेंगे और सेम रेडियस से ही इस साइड से भी हम इस आर्क के ऊपर ऐसे टच करना है, ठीक है। बस अभी इस पॉइंट के साथ ये पॉइंट ज्वाइन कर देंगे। तो अभी हम नाम दे देंगे डी ई एफ, ठीक है, यहाँ पे भी नाम दे सकते हो। अभी नेक्स्ट 45 डिग्री हम ड्रॉ करेंगे सेम वे में ही। तो फर्स्ट हम ऐसे एक लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है। अभी देखो प्रोट्रैक्टर की मदद से हम यहाँ पे देखो 0, 10, 20, 30, 40, 45, तो 40 और 50 के बीच में रहेगा, तो 40, 41, 2, 3, 4, 5, ठीक है। ये जो है ये 45 डिग्री है, तो यहाँ पे हम पॉइंट कर देंगे, ठीक है। ए बी सी। अभी हम आर्क ड्रॉ करेंगे, ठीक है। अभी यहाँ पे एक आर्क, छोटा आर्क, वही सेम रेडियस से यहाँ पे भी एक छोटा आर्क हम ऐसे ड्रॉ करेंगे, ठीक है। ठीक है। अभी नेक्स्ट 80 डिग्री, तो हम एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, 80 डिग्री हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अभी हम यहाँ पे आर्क एक ड्रॉ करेंगे, ठीक है। अभी ये थोड़ा इतना लेते हैं रेडियस लेके यहाँ पे एक आर्क, और सेम रेडियस लेके इस साइड से भी यहाँ पे आर्क, ठीक है। अभी नेक्स्ट 120 डिग्री हम ड्रॉ करेंगे। तो देखो यहाँ पे फर्स्ट ऐसे हम लाइन ड्रॉ करेंगे, फिर प्रोट्रैक्टर से 120 डिग्री ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो ऐसे सेट करके 120 डिग्री, तो 0 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 110 120, तो इतना तक होगा, ठीक है, 120 डिग्री। अभी हम ऐसे एक आर्क ड्रॉ करेंगे। अभी यहाँ से एक रेडियस इतना तक, ठीक है, ले लेंगे। अभी यहाँ पे कट करेंगे और सेम रेडियस से इस पॉइंट से भी कट करेंगे।
O A B C D E. Question number 5, use protractor to draw an angle of measure 90 degree and trisect the angle. ठीक है, तो प्रोट्रैक्टर यूज़ करके हमें फर्स्ट 90 डिग्री एंगल ड्रॉ करना है और फिर ट्राइसेक्ट करना है उस एंगल को। ठीक है, तो फर्स्ट हम ड्रॉ करेंगे 90 डिग्री। तो ऐसे एक हम लाइन लेंगे। ठीक है, अभी प्रोट्रैक्टर ऐसे हम सेट करके 90 डिग्री ड्रॉ करेंगे। अभी हम नाम दे देंगे ओ ए बी। अभी हम एक आर्क कन्वीनियंट रेडियस, कोई भी रेडियस लेके आर्क ड्रॉ करेंगे। ठीक है, अभी क्या करना है, अभी इस पॉइंट में हम सेंटर ऐसे लेके अभी हम एक रेडियस लेंगे। ठीक है, एक रेडियस लेंगे, लेके यहाँ पे हम छोटा आर्क ऐसे कट करेंगे इस पॉइंट से। ठीक है, और एक हम लेंगे सेम रेडियस रहेगा। ठीक है, यहाँ से जो हम कट किए हैं, जो रेडियस लेके ये आर्क, वही सेम रेडियस लेके इस पॉइंट से भी कट करना है यहाँ पे। ठीक है, अभी हम ये इस पॉइंट के साथ ये जो पॉइंट है ये ज्वाइन करेंगे और ये भी ज्वाइन करेंगे। ठीक है, तो ऐसे देखो ट्राइसेक्ट होगा, है ना, थ्री पार्ट्स में ये डिवाइड हो चुका है। तो अभी हम नाम दे सकते हैं यहाँ पे C D, ठीक है। Question number 6, use protractor to draw the angles of the following measures and divide each of them in 4 equal parts. तो देखो यहाँ पे जो मेजर्स दिया हुआ है इसे हमें प्रोट्रैक्टर की मदद से पहले ड्रॉ करना है, ठीक है, और फिर उसे हमें 4 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है। तो हम कैसे करेंगे, तो फर्स्ट हम 90 डिग्री हम ड्रॉ करेंगे प्रोट्रैक्टर से। तो ऐसे फर्स्ट एक लाइन ड्रॉ करेंगे, फिर 90 डिग्री ऐसे हम ड्रॉ करेंगे, ठीक है। अभी 4 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है, ठीक है। तो फर्स्ट हम इस एंगल को ओ ए बी, ठीक है, इस एंगल को फर्स्ट हम बाइसेक्ट करेंगे, ठीक है। जैसे हम पहले किए थे वैसे ही हम करेंगे, ठीक है। फर्स्ट यहाँ पे एक आर्क ड्रॉ करेंगे, फिर इसको सेंटर बना के थोड़ा ऐसा इतना तक रेडियस लेके ऐसे कट करेंगे और फिर सेम ही रेडियस से इस पॉइंट से भी यहाँ पे कट करेंगे, ठीक है। अभी हम ज्वाइन करेंगे ऐसे, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, ये 2 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हुआ हो चुका है, ठीक है। अभी हमें 4 इक्वल पार्ट्स करना है, तो अभी हम क्या करेंगे, डी ई, ठीक है। अभी इसको नाम दे देते हैं एफ, यहाँ पे जी, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, अभी एंगल जो है जी ओ ए, इस एंगल को हम बाइसेक्ट करेंगे, ठीक है। अभी हम डी को सेंटर बना के अभी एक रेडियस इतना तक, इतना रेडियस लेके, ऐसे कोई भी एक कन्वीनियंट रेडियस लेके ऐसे कट करेंगे, ठीक है। अभी सेम रेडियस एफ से, सेम रेडियस ही लेके एफ सेंटर करके यहाँ पे एक आर्क ऐसे कट कर देंगे, ठीक है। तो अभी हम ज्वाइन करेंगे इसके साथ ये, ठीक है। अच्छा, अभी हमें क्या करना है, हमें ये जो है इसे भी हमें बाइसेक्ट करना है, ठीक है। तो सेम वे में ही हमें करना है। तो यहाँ से एक रेडियस इतना लेके हम फर्स्ट कट करेंगे एक आर्क, सेम रेडियस लेके इस पॉइंट से भी हम कट करेंगे ये इतना, ठीक है। अभी हम ज्वाइन करेंगे, ठीक है। तो ये देखो ये फोर पार्ट्स में डिवाइड हो चुका है, है ना। तो हम नाम दे देते हैं यहाँ पे एच आई जे के, ठीक है। तो देखो फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो चुका है। तो हमें फर्स्ट क्या करना है, हमें फर्स्ट ये जो 90 डिग्री है इसको बाइसेक्ट करना है, फिर ये जो एंगल होगा इसको बाइसेक्ट करेंगे और ये जो एंगल होगा इसको बाइसेक्ट करेंगे, ठीक है। तो हो जाएगा फोर इक्वल पार्ट्स। अभी नेक्स्ट 135 डिग्री ड्रॉ करना है। तो ऐसे लाइन लेके फिर ये हमेशा सब गलती करते हैं, 135 कहाँ पे लेंगे ऐसे, तो इनर स्केल से ही ऐसे ही हम मेज़र करेंगे, ठीक है। 0 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 110 120 130, फिर 135 होगा तो 1 2 3 4 5 135 यहाँ पे होगा, है ना। तो इसको पॉइंट दे के 35 यहाँ पे हम ज्वाइन करेंगे, ठीक है। 135। अभी क्या करना है, फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है, तो वही सेम है। अच्छा, पहले नाम दे सकते हैं ओ ए बी। अभी हम आर्क से कट करेंगे, ठीक है। तो बाइसेक्ट करना है फर्स्ट इसे, तो हाफ की ज़्यादा इतना तक रेडियस लेके हम कट करेंगे, ठीक है, से और सेम रेडियस से यहाँ पे पॉइंट करके सेंटर करके, ठीक है, तो यहाँ पे कट करेंगे। अभी फिर से हमें यहाँ पे बाइसेक्ट करना है इधर और इधर, ठीक है। अभी नाम दे देते हैं सी डी। अच्छा, अभी यहाँ से हम हाफ की ज़्यादा इतना तक, ठीक ठीक है, इतना तक रेडियस लेके एक आर्क कट करेंगे और यहाँ पे इस पॉइंट से भी हम वो सेम रेडियस लेके यहाँ पे कट करेंगे, ठीक है। तो अभी हम ये ज्वाइन करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो अभी हम नाम दे देंगे, ये डी हो चुका है, ई, ठीक है, अभी ये एफ, ये जी, ठीक है। अभी सेम वे में यहाँ पे भी हमें एक रेडियस लेके ऐसे कट करेंगे और सेम रेडियस लेके इस साइड से भी कट करेंगे, ठीक है। अभी हम ये ज्वाइन करेंगे, तो ठीक है, अभी नाम दे देंगे एच आई, यहाँ पे जे, ठीक है। तो देखो ये फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो चुका है। नेक्स्ट देखो 120 डिग्री ड्रॉ करना है, तो फर्स्ट हम ये स्केल से ऐसे लाइन ड्रॉ करेंगे, फिर यहाँ पे देखो 120 डिग्री, तो 0 10 20 ऐसे करके 120 इतना तक होगा, ठीक है। तो 120 डिग्री ये हो जाएगा, ठीक है। अभी हम ज्वाइन करेंगे ठीक है, अभी ये नाम दे देंगे ओ ए बी। अभी यहाँ पे सेंटर करके एक आर्क ड्रॉ करेंगे, फिर इससे इतना तक रेडियस लेके यहाँ पे कट करेंगे और सेम रेडियस लेके इधर भी कट करेंगे। अभी हम ज्वाइन करेंगे। ठीक है, अभी हम O A B C D, ठीक है, अभी हम एक रेडियस इतना तक ले लेते हैं, ये यहाँ पे कट करेंगे और सेम रेडियस से यहाँ पे भी कट करेंगे। तो यहाँ पे हम ज्वाइन करेंगे। ठीक है, और अभी ये नाम दे देंगे C D E F G. ठीक है, अभी हम यहाँ से एक इतना रेडियस लेके यहाँ पे कट करेंगे और इधर से हम कट करेंगे। ठीक है, थोड़ा इधर चला गया है तो आप लोग ठीक तरह से करना, ऐसे ठीक तरह से ऐसे ज्वाइन करना। ठीक है, तो यहाँ पे हम नाम दे देंगे। नेक्स्ट है 150 डिग्री। तो फर्स्ट हम लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, फिर 150 डिग्री, 150 डिग्री है, यहाँ पे है देखो hundred, hundred ten, twenty, thirty, forty, fifty, one fifty, तो वन फिफ्टी हो जाएगा ये। ठीक है, अभी ओ ए बी, अभी हम क्या करेंगे, अभी हम आर्क ड्रॉ करेंगे। ठीक है, अभी यहाँ पे इतना तक रेडियस हम ले लेंगे। ठीक है, अभी कट करेंगे यहाँ पे और सेम रेडियस से इधर से भी कट करेंगे। अभी यहाँ पे ज्वाइन कर लेंगे हैं। ठीक है, अभी सी डी ई, ठीक है, अभी हम ये बाइसेक्ट करेंगे, इतना तक रेडियस लेंगे और यहाँ पे कट करेंगे और सेम रेडियस ही लेके यहाँ पे सेंटर करके ऐसे कट करेंगे। ठीक है, अभी ये नाम दे देते हैं एफ जी। अभी सेम वे में इधर भी करेंगे, तो इतना तक रेडियस ले लेते हैं और कट करते हैं। ठीक है, अभी सेम रेडियस से ही यहाँ पे कट। ठीक है, एच आई जे। ठीक है, तो फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो चुका है।
तो ये है exercise 48 का सेकेंड पार्ट और लास्ट पार्ट की जो Video की लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है।